हे गाइस तो मैं अभी थोड़ी देर पहले ही Jr NTR की मूवी devara देखकर आया हूँ। सच बताऊँ यार, मैं Jr NTR का बहुत बड़ा वाला फ़ैन हूँ। बचपन से उनकी मूवीज़ जो है वो टीवी पे देखता आ रहा हूँ। तो इसी कारण से एक अलग सा क्रेज़ था जब उनकी एक पैन इंडिया मूवी लॉन्च हुई जिसका नाम था आर आर आर, और सच में वो मूवी ने आके जो तबाही मचाई वो तो हम सब में देखा ही था। मतलब उसमें एस एस राजामौली का बहुत बड़ा हाथ था, जो उनकी हाइप है, आ, उनके नाम से लोग मूवी देखने जाते हैं, और सच में उस मूवी के साथ भी वैसे ही हुआ। और उसके बाद ये कहने लगे लोग कि junior N T R pan India level पर बहुत बड़े स्टार बनने वाले हैं, और रामचरण का भी काफ़ी बड़ा हाइप था, लेकिन एन टी आर की फ़ैन फॉलोइंग नेक्स्ट लेवल चली गई थी। और उसके बाद उनकी मूवी आने वाली थी devara, जिसके लिए अलग सा एक हाइप था। आ, बहुत ज़्यादा ग्राउंड लेवल पे तो मैं नहीं बोलूँगा हाइप था, लेकिन हाँ सोशल मीडिया वगैरह पे काफ़ी लोग चर्चाएँ कर रहे थे इस मूवी के बारे में। हिंदी बेल्ट में भी काफ़ी चर्चाएँ थी कि ये मूवी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। इसी कारण से एक अच्छा खासा इंटरेस्ट डेवलप हो गया था इस मूवी को देखने के लिए। और आज जब मैं ये मूवी देखने के आया हूँ तो सच बताऊँ यार, ये मूवी मुझे बस ठीक ठाक सी ही लगी है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर मैं इसकी कहानी की बात करूँ तो ये कहानी devara नाम के एक आदमी की, जो कि बुराई का दुश्मन है और गरीबों का मसीहा है, जो लोग बुरे लोगों को छोड़ता नहीं है, अच्छे लोगों का सपोर्ट करता है, और इन सारी चीज़ों में उसके साथ क्या कुछ होता है ये सब जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। इस मूवी का पहला पार्ट है ये, दो पार्ट में ये मूवी आने वाली, पार्ट वन पार्ट टू, ये पहला पार्ट है। और इस मूवी में कहानी को एक क्लिफ हैंगर पर छोड़ा गया है, और ये कुछ क्लिफ हैंगर वैसा ही है जैसा बाहुबली में था। अगर आपने बाहुबली देखी हो, और जिसको मुझे पूरा यकीन आपने लोगों ने देखी ही होगी, तो उसमें जिस तरह के एलिमेंट्स थे आ, कुछ उसी तरह के एलिमेंट्स का यहाँ भी यूज़ किया गया। बात करो स्क्रीन प्ले की तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है ये बाहुबली से। अगर आप देखते हो तो जिस तरह से स्टार्ट में बिल्ड किया जाता है, एंड में छोड़ा जाता है, वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बाहुबली के सिमिलर लगती हैं। लेकिन फिर भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपको कुछ यूनिक लग सकती हैं, लेकिन ओवरऑल आपको कुछ भी नया और कुछ भी अलग प्रोवाइड नहीं करती हैं। ये काफ़ी सारी चीज़ों का मिक्सचर आपको लगता है, क्योंकि जिस तरह से मूवी स्टार्ट होती है अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है, कैरेक्टर्स के साथ इंट्रोड्यूस कराया जाता है, बताया जाता है कैरेक्टर्स किस तरह के किस सिचुएशन में क्या कुछ कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें बस ठीक ठाक सी हैं। फिर जिस तरह से मूवी आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, वो सारी चीज़ें भी मुझे तो पर्सनली कुछ खास नहीं लगी। सारी चीज़ों को काफ़ी जल्दी जल्दी खत्म किया गया है सेकंड हाफ में, जिसके कारण से जो बिल्डअप होना चाहिए था वो नहीं हो पाया है। जो कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स है, मेरे ख्याल से उनमें भी काफ़ी ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट किया है और उनका पे ऑफ उतना अच्छा नहीं मिला, जिसके कारण से जो एक्साइटमेंट होनी चाहिए सेकंड पार्ट के लिए वो नहीं है, जो कि एक बुरी बात है। जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की, ट्विस्ट एंड टर्न्स के नाम पे भी आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता जो आपने प्रेडिक्ट ना किया हो। अब सारी चीज़ें काफ़ी आराम से प्रेडिक्ट करते चले जाते हो और, और भी काफ़ी सारी चीज़ें जिन पे बात की जा सकती है, लेकिन अगर मैं उन चीज़ों पे बात करने गया तो स्पॉइलर दे बैठूंगा, इसलिए मैं उन चीज़ों पे बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग देखने को नहीं मिलता है। बात करूँ एक्शन की, तो सारे एक्शन ब्लॉक्स काफ़ी अच्छे लगे मुझे, तो पर्सनली पसंद आए एक्शन ब्लॉक्स, मैंने इंजॉय करा है। जो एक शिपमेंट वाला पूरा जो सीन था वो काफ़ी ज़्यादा थ्रिलिंग था, तो ऑल ओवरऑल मुझे तो जो एक्शन ब्लॉक्स थे वो पसंद आए हैं। लेकिन हाँ, जो स्क्रीन प्ले था उसमें कुछ ज़्यादा जान नहीं थी। बात करूँ एक्टर्स की परफॉर्मेंस की तो सभी एक्टर्स का काम ठीक ठाक है। फिर चाहे आप किसी की बात करो, पर्सनली मुझे सभी एक्टर्स का काम ठीक ठाक लगा है। स्पेशली Saif ali khan का काम जो था वो मुझे सबसे बेटर लगा। Jr NTR का काम कुछ सीन्स में मुझे थोड़ा फीका लगा। Janhvi kapoor की बात ना करें तो बेहतर है। आ, बात करूँ डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन बिलो एवरेज है। मेरे ख्याल से काफ़ी बड़ा स्केल पे उनको ये मूवी बना बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जो एग्जीक्यूशन था वो उतना अच्छा नहीं था। कुछ सीन्स में आपको देखने को मिलता है कि अगर डायरेक्टर कम एक्सपीरियंस हो या डायरेक्टर से इतना बड़ा प्रोजेक्ट हैंडल नहीं हो रहा तो किस तरह के फ्लॉज निकल सकते हैं, और ये आपको मूवी देखने के दौरान समझ आएगा अगर आप बिल्कुल टेक्निकल एस्पेक्ट में जाके मूवी देखते हो तो। बात करूँ एडिटिंग की तो वो भी मेरे ख्याल से थोड़ी और बेटर होनी चाहिए थी, क्योंकि सेकंड हाफ को बहुत ज़्यादा रश में ख़त्म किया गया और फर्स्ट हाफ में अच्छा खासा टाइम दिया गया है, लेकिन जिस तरह से बिल्ड किया जाता है और जिस तरह से पे ऑफ होना चाहिए ना, वो बिल्कुल भी मैच नहीं करते हैं, और इसमें एडिटर की काफ़ी बड़ी गलती है। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो पर्सनली मुझे पसंद आई। मुझे वीएफएक्स से कोई इशू नहीं आया है, हो सकता है कुछ लोगों को आया हो, लेकिन पर्सनली मुझे तो वीएफएक्स से कोई इशू नहीं आया। मेरे को मज़ा आ रहा था यार बड़े स्क्रीन पे मूवी देखने में, और मैं इंजॉय कर रहा था डेफिनेटली। जो पूरा जो समुद्र वाले जो सीन्स थे मुझे तो पर्सनली मज़े आया देखने में। तो ओवरऑल मुझे ये मूवी बस ठीक ठाक सी लगी है, वन टाइम वॉच बोल सकता हूँ मैं, आ, उससे ज़्यादा तो शायद नहीं देख सकते हैं लोग, लेकिन हाँ देखोगे बोर नहीं होंगे, मज़ा आएगा। सेकंड हाफ थोड़ा और बेटर होता तो ये मूवी काफ़ी बेहतर बन सकती थी। बाकी अगर आप लोगों ने मूवी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।